हमारे साथ यहां पर तीन मैंवान मौझूद हैं उनका तारूफ करा दें सबसे पहले हमारे साथ यहां पर मौझूद हैं राजनेतिक विशेशक गेके मिस्रा जी स्वागत है सर आपका तो इसलिए ने दिक्कत यह हो रही कि सबड़ों को यह कुछ देना भी नहीं चाहते और अपरोध मजबूरे में नहीं कर रहे हैं इसलिए इस तरह की बात लिए लोग कर रहे हैं यानि एक तरह से विपक्ष है वो विरोध चाहा के भी नहीं कर रहा है क्योंकि बात अब चुनाओ की है लोगसवा चुनाओ नजदीक है देखें मैं आपको बता हूँ टेक्निकल ए Risk सब्रहस कर देखें सब्सक्राइब लेता हूं अगर अगर घट विए गजफ ऐस लिए लिए कि पोलिए मैंलेज के लिए मैं नहीं किया है फर्क देखिएगा तो बीजेपी बोलती तो बीजेपी डिसीजन लेती कि हम आरक्षण हटा रहे हैं, ना कि हम 10% एडिशनल आरक्षण दे रहे हैं, अरे 10% एडिशनल आरक्षण आपने दिया, तो जो 49-50% है, उसके उपर समविधान सलसोधन करके दिया, मैं पॉलिटिकल माइलेज इसका तब म माइलेज ले रही है, बड़ी होश्यारी से ले रही है, बीपक्षवाले इसको प्रूव नहीं कर पा रहे हैं, सिर्फ फर्क यही है, कि पॉलिटिकल माइलेज लेकर के भी अगर अच्छा काम हो रहा है, तो कोई बुराई नहीं है, लेकिन डेफिनिटल 101% मैंने लॉजिकल यह बोला है, कि अगर बीजेपी इसका पॉलिटिकल माइलेज नहीं लेती, जो यह कड़े फैसले लेने के लिए हमारे मोदी जी है, जो प्रसिद्ध है, मैं बोलता हूँ, इसी बिल को वो कनवर्ट कर दे कि मैं आरक्षण हटा रहा हूं, जितना अभी है, 49% जो आरक्षण ही है, लेकिन आपने अपने विशेस अधिकार का जो है, प्रयोग करते हुए, जो बची हुई 50% थी, उसमें से एक टुकड़ा काट लिया, आपने उसका अथिक्रमण करके, एक वर्ग विशेस को या सामान वर्ग को आपने फैदा पहुचाया, इसलिए मैं बोलता हूँ कि पोलिटिकल माइलेज ले रही है, जिस दिन ये बोलेंगे कि पूरे 49 इंग्जिस्टिंग जो सिस्टम है, उसमें मैं पूरा आधार भूत परिवर्तन कर रहा हूँ, कि आर्थी का आधार पर कर रहा हूँ, उस दिन मैं मानूँगा कि देश के लिए, समाज के लिए इन्हों पोलिटिकल माइलेज मिलेगा, अब सिक्के के दो पहलू है, या तो आप उसको जनता के एक अच्छे कदम के तौर पे देखिए, या आप उसको पॉलिटिकल पार्टी के होने के नातियाप ये कि पुलिटिकल माइलेज के लिए लिया गया, किसी भी कारण से लिया गया हो, वो कहीना कहीं एक सराहनी कदम तुलिया गया, कम से कम गरीब और सोसे तर्बंचित की बात की गई है, और पॉलिटिकल पार्टी है, पॉलिटिकल, अगर माइलेज हमें मिल आया, हमने जनता की हकी बात किये, तो सुमें क्या गलत है, तेकिए ये बिपक्च कहीना कहीं करेंगे, हला मचाएंगे, और अभी राजसभा में जब पटल पर अखा जाएगा, बिल पता चल जाएगे, कौन कितने पानी में, सबसे पहले सवाल सर आप से एक मिसराजी आप से जानना चाहेंगे, जिस तरीके से सरकार चुनाओं से पहले ये फैसला लाती है, एक बिल प 2019 के चुनाओं को देखते हुए अपने वोट बैंक की ये राजनीत कर रहे हैं, लेकिन देखें इसको तीन पैरामीटर पर आप देखिए, पहला पैरामीटर तो ये है कि पोलिटिकल एंगल से देखिए, आगे आने वाले चुनाओं, दूसरा है ये है कि सामाजिक और एक ए इतिहास में जो राजनीत होती थी, भले ही किसी भी नियत या किसी भी फोर्स के कारण BJP ने मजबूर होके ये काम किया है, लेकिन एक बड़ा एतिहासिक काम हुआ है, कारण ये है कि राजनीत में चुनाओं जीतने का सबसे एक मतलब वंडरफुल तरीका जो होता था वो हो समविदान में एक सुविधा है, लोगों को मदद देने के लिए जो कमजोर है, ना कि एक मूल भूत या मौली का धिकार है, लेकिन इस सुविधा का राजनीतिक पार्टियों ने हर बार दूर पयोग किया, तो दस परसंट से बढ़ के बीस परसंट पचीस परसंट पचास परसंट तक इससे भी उपर पहुँच गया और लोगों को कोट में जाना पड़ा, तो कोट ने लगाया कि सीलिंग तैकी कि पचास परसंट से दाजा नहीं होगा, सारी पाठियां, चुकि ये एक ऐसा ब्रह्मास्त था, आप देखे, सपा की समाजवादी की जब सरकार बनी से बीजेपी ने किया हो, लेकिन इसका अंतिम परिणाम बड़ा अच्छा है, और इसका एक रीजन है, देखे, कल तक तो ठीक था, आज सारी पार्टियों ने एक दो पार्टियों को छोड़के, इवन मायावती जी का भी देखे, समाजवादी पार्टी ने इसका समर्थन क अब असल तरीके से, अब देखे, समाजिक पाहलू को देखिए, आरक्षण के कारण एक जो इतनी बड़ी खाई समाज में पढ़ गई थी, इस पेसलिए अगर हिंदूों में ही देखा जाए, समर्डों में और बैकवर्ड इन सब को, एक दूसरे से लोग अलग हो गए थे, अब होगा क्या, अब ये फिर से मेल मिलाव शुरू होगा, तो ये एक समरस्था का बहुत बड़ा उदारण है, और मैं तो बोलता हूँ कि दीरे-दीरे करके ये, अब देखे, आर्थिक आधार पे आरक्षण दिया गया है, इसको लोगों ने एकसेप्ट किया, हैं, आर्थिक रूप से कमजोर हैं, जिनको मदद करनी है, आप उनको आर्थिक रूप से दीजिए, मुझे लगता है, सारी पार्टियां मिलके इस पैरामीटर पे भी विचार करेंगी, सामाजिक समरस्था के हिसाब से ये बहुत मजबूत कदाम है, और दूसरी चीज, समा करियों में जो आरक्षण है, उससे एक कोलेटरल डैमेज होता है, कोलेटरल डैमेज ये होता है कि कुछ ऐसे, जो कम योग ये लड़के हैं, वो भी डॉक्टर बन गए, इंजीनियर बन गए, तो उनकी दक्षता नहीं होती है, वर्क को या जाब को परफॉर्म करते हुए, तो देश को अल्टिमेटली तो आरक्षण से नुक्सान होता है, मैं आपको फ्रेंकली बता दूँ, अगर आपको देश का विकास करना है, तो आपको टैलेंट को ही आगे लाना पड़ेगा, वो चाहे किसी भी जाती धर्म के हो, मैं एक चीज और बताऊंगा, जो पिछली पिछडी जातियों के लोग है, वो उनको जो है, ताकि बुड़ा ना लगे, प्राचीन काल में आप देखिए, इतने ज्यादा, सरजरी की जिनों ने खोच की, सुष्ट जो आईरवेद के फादर आप सरजरी जिनको बोला जाता है, वो जाती के कुमार थे, भगवान कृष अगर आप विकास मानिये, तो मैं नहीं समझता हूँ, परसनल विकास हो सकता है, जिसको आरक्षण मिल रहा है, किसी भी तरीके से, उसका अपना, अपनी फैमिली का भी का सोगा, समाज का और देश का विकास नहीं होगा, यह मान के चलिए आपको बता दे कि कल जो सरकार यह जो जमीन है, वो ही हो नहीं चाहिए, सर बीजेपी जो है, आपे स्वार आरक्षण लाई है, दस विजदी, वहीं आपके तमावी पक्षिदल कह रहे हैं कि एक चुनावी जुमला है, जो चुनावी जुमला हो, कुछ भी हो, लेकिन कहीं नहीं सरकार ने दबे, कुछले और गरीबों की बात की है, आज सामाने बर के लिए अरक्षण का क्यों प्रवधान लाया गया, क्योंकि कहीने कहीं एक गरीब तपका जो था, जो सामाने बेग्ग्राउंड से ब्लॉंग करता था, वो कहीने कहीं बंचित था, और उसको इन सब्दाओं की जुरूत थी, दूसर सित्की या जो बिल्कुल पूरे स्टेरियो सेक्षण अब दूसाइटी है, उसकी कभी किसी ने बात नहीं किये, आज बात विकास की हो रही है, आज सभी, अगर देखी 10% आरक्षण देने से, समाज में सभी बर्गों के गरीबों को कहीं न कहीं अब इसका लाव मिलेगा, दूसी चीज हमारे समाजवादी पार्टी के मित्र कह रहे हैं कि विकास हमने पॉलिटिकल माइलेज लेने के लिए ये स्टैफ हम लेके आए हैं, तो आप सरकार में थे, आप ले ले थे पॉलिटिकल माइलेज, आप सभणों को ये हक दे देते, क्यों आपने नहीं दिया, आप क्यों मुसलिम मुसलिम चिलाते रहें और क्यों आप मुसलिमों के पीछे भागते रहें, दूसरी चीज आप मुझे लगता है कि थोड़ा सा कर आप पहलके आते तो आपको जानकरी जादा अदा अच्छे सी होती, यहां 49 प्लस 10 परसेंट की बात की गई है, क्लियर कट इस एक्त को लेके कहा गया है, जो प्रभ्धान लाए गया है, कि जो 10 परसेंट डिया जायेगा, वह 49 परसेंट के अलावा होगा, यहां किसी का डैरेबेशन कट नहीं रहा है, बलकि जो 51 परसेंट था उसमें से 10 परसेंट जाएगा, जो कि समान वर के लिए ही था, यह उनι उसी चीज देखिए, रिजर्वेशन किसी चीज का सल्यूशन नहीं है, संविधान निर्माता जब रिजर्वेशन का सिस्टम लेकर आए, उनकी क्या मजबूरियां रही हैं, क्या समझिक परसितियां थी, उस पर कटाक्ष नहीं करना चाहूंगा, आपको कहीना कहीन, एकोनोमेकल भीकर सेक्सन अपने सुसाइटी को, जो इकोनोमेकली भीक हैं, उन पर फोकस करना पड़ेगा, आज आपको कास्टिजम की राजनी छोड़नी पड़ेगी, आपको धन की राजनी छोड़नी पड़ेगी, कि अगर हमने कहीं ना कहीं सवनों का बिरोध किया तो सवन हमसे खिसक जाएगा अरे आप बिरोध तो करी रहे तो सतर साल आपने दलितों को इतना अरक्षर दिया क्या सभी दलित अमीर हो गए अमीर अमीर होता गया और गरीब दलित बचार आज भी गरीब है तो कहीं ना कहीं इन सब चीजों में पॉलिसी में चेंज होने पड़ेंगे और जिस तरीके से परामिटर सरकार ने बनाए हैं इनी परामिटर को आपको अधर जो केटेगरीज के रिजर वेशन हैं उनमें भी लेके आना पड़ेगा क्योंकि आपको दलित रिजर वेशन की जगह गरीब दलित नजदीक हैं तभी ये फैसला किर क्यों हो निए टाइमिंग को लेकर तो हर चीज पर सवाल उठेगा क्योंकि अंतिम दौर में हैं सरकार पांच लगवाख चार साल पूरे हो चुके हैं पांच-छे महीने बचे हैं तो सरकार के पास जितने भी पेंडिंग असाइनमेंट्स है इसी डूरेशन में करना है हम कुछ भी करेंगे इनके लिए चुनाओ का ही महौल होगा अरे चुनाओी माइलेज अगर आपको लग रहा है कि भाजपा ले रही है तो आप लेके आजाते हैं आप ले लेते माइलेज लेकिन कम से कम गरीब सबनों का अपने ख्याल तो किया हो कि यह अब से पहले क्यों नहीं पहले आपने जब आप मिलना चाहिए तो आपने किया क्यों नहीं पहले सवरणों को मिलना चाहिए आज आप फेवर कर रहे हो तो इसके पहले क्यों नहीं देखे मैं आपको बता हूँ इसमें ताना बाना क्या है जैसा कि अभी दुवेदी बोल रहे थे बीजेपी के देखिए जब सम्विधान बन रहा था तो जिन लोगों ने आरक्षन का प्रोवीजन किया उनके भी इरादे बड़े नेक थे वो चाहते थे कि एक शोषिस समाज को जो है एक ऐसी सुविधा दी जाए उन्होंने इसको राजनीत के पहलू से उन्हो तो नारे होते थे और मैं खुलनम खुला बोलना उत्तिलक तलाजू और तलवार बूरा बाल क्या करो साफ करो यह सारे इसी बेस पे इन्होंने बीसों साल पचीसों साल तक अचा होता क्या है जब आपको एजी वे में कोई चीज मिलने लगती है ना आपको तो पता चल चली दिया दी थी लोगों को एक सपोर्ट दिया था सवाल यह है कि सारी पार्टियों को अब समझना चाहिए कि आरक्षण को इस मुद्दे से निकाला जाए मैं बीजेपी को भी बोलता हूं देखिए यह 101 परसंट शे हो रहे है कि बीजेपी अगर प्रेशर में आती नहीं अग प्रेशरों पार्टियों पे देखिए अगर बीजेपी को वाकही में सवर्णों की चिंता रही होती है उसको यह बहुत बड़ा समाज सुधार का जरिया मानती थी तो आते ही साल दो साल में इस चीज को कर देती बीजेपी भी एक पॉलिटिकल पार्टी है पॉलिटिकल हो रहा है तभी मुलायम सिंग्यादों सारी पार्टियों के नेताओं ने जो पहले दलितों को या किसी को भी यारक्षर देते थे इसकी खुल के प्रशंसा की है इसका मतला है सारी पार्टियां एग्री है एक दो को छोड़ करके मार्कसवादी वगरा विचार धारा के जो ह है जब सारी पार्टियां खुश है तो इस पर तो बहांसी नहीं होनी चाहिए यह एक अच्छी चीज है अब बीजेपी इसका राजनेतिक फैदा ले रही है तो दूसरी राजनेतिक पार्टियां जाके इसका तोड़ धूड़े ना उनके पास भी तो थिंक टैंक है पचास कि राजनीत में और तुस्ती करण की राजनीति और आरक्षण के ऊपर जो पची सो साल से राजनीति चली आ रही थी शायद उसका खात्मा हो जायेगा दूसरी चीज जो लोग कह रहे हैं कि बीजेपी ने पॉलिटिकल माइलेज लेने के लिए इलेक्शन के जस्ट पहले य आप कह रहे थे कि हम कहीं ने कहीं पॉलिटिकल माइलेज लेना चाह रहे हम जब कोई कोई ना कोई सुधार का कदम ले क्या है तब आप यहीं चल लाते हैं कि हम पॉलिटिकल माइलेज लेने के लिए भी अगर हम यह सब सब लेके आए तो कम से कम देश के विकास की बात कर हैं आज हम सबको साथ में लेने की बात कर रहे हैं सबका साथ सबके विकास की बात कर रहे हैं क्या आरक्षण लाके सबका साथ सबका विकास क्या आरक्षण से ही मिलेगा निए कि आरक्षण से आज कहीं ने कहीं अब देश में बहस ये छिडी हुई है कि जिस तरीके से गरीब सामाने वर्ग के बेक्ति को रिजर्वेशन की सरकार ने बात की है क्यों ना दलेत और पचलाबर्ग में भी गरीब के रिजर्वेशन की बात की जाए क्यों ना क्रीमी ले और जो अमीर दलेत है उनका जो रिजर्वेशन है वो खत्म किया जाए क्योंकि कहीं ना कहीं आप जो बहस का डारेक्स ने वो दलित पिछड़ाबरिक्स की जगे अब गरीब और जो सोसित लोग है उनके बारे में बहस चिड़ी है और मुझे लगता है कि बहुत स्वागतियों के कदमें बसरते इन पार्टियों को इसको पॉजिटिबली देखना पड़ेगा बई पॉलिटिकल बहस को हुटीने के लुटिकल वी तो पॉलिटिकल माइलेज़ लेकिन आप में हमत नहीं थी कि आप इतने बड़े स्टेयप लेके आ सुवाल है कि जी आरक्षण का लॉलीपॉप हैsolil lesson जुम्लाने, जिए लगता है कि जब कोई चीज पॉठ जाती है। उसमें लॉलिपोफ भाली कोई तब पहली बार कॉंग्रेस ने कहा था कि 10% सवर्णों को बिल बीजेपी रिजर्वेशन क्यों नहीं दे देती अब हमने रिजर्वेशन दे तो आप उसमें भी आलोचना कर रहे हैं तो देखिए ये मुझे लगता है कि सिर्प आलोचना करने के लिए इस तरह की बातां कर रह लोग सभाव में बिलपारित हुआ है राजसभाव में रखा जाएगा राजसभाव में अगर पारित होता है और समयधान ससोधन होता है तो इसमें लाब मिलेगा लॉलीपोबली कोई बात ही नहीं है इसमें कि मूलेग उन्यश चाह बदकर Das तो इसमें भी इस तरह कोई पकु झाल झाल झाल